Hello friends, my name is Preeti. आप देख रहे हैं exam trend YouTube channel. Friends, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं करंट अफेयर का एक टॉपिक है कॉमर्शियल ड्रोन पालिसी। क्या है ये ड्रोन पालिसी? क्या भारत में अब ड्रोन उड़ाया जा सकता है? क्योंकि इसके पहले जो रूल्स एंड रेगुलेशंस थे वो काफ़ी हार्ड थे। ड्रोन को उड़ाने के लिए ना तो कोई सोचता था। अब देखिए बहुत सी कंपनियाँ हैं जो होम डिलीवरी करती है, चाहे अगर हम लोग बात के कर लें डोमिनोज़ की बात कर लें या फिर अमेजॉन और फ्लिपकार्ट, ये सब जो कंपनियाँ हैं ई कॉमर्स, वो लोग क्या करना चाहते हैं? वो लोग चाहते हैं कि जो प्रोडक्ट की डिलीवरी करते हैं वो ड्रोन के माध्यम से करें। इसलिए अब ड्रोन की डिमांड धीरे-धीरे बढ़ रही है। हम जानते हैं कि भारत में भी ड्रोन पालिसी बन चुकी है, लेकिन वह अभी नहीं लागू होगी। यह वीडियो अगस्त में बनाया जा रहा है और जबकि यह पॉलिसी कब लागू होने वाला है? 1 दिसंबर 2018 से। ठीक, तो लागू होने से पहले हम लोग इस पॉलिसी को जान लेते हैं कि ये पॉलिसी कितना इम्पोर्टेंट है हमारे लिए और क्या-क्या चेंजेस है इसमें, क्या भारत ड्रोन उड़ा सकता है, अगर उड़ा सकते हैं तो क्या हर इंसान ड्रोन उड़ा सकता है, बस हम लोग ड्रोन खरीद लिए और उड़ा दिए, ऐसा है। तो जो भी चीज़ें हैं, जो भी क्वेश्चंस इससे बन सकते हैं, उनको आज हम लोग इस वीडियो में कवर करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि इस पॉलिसी का नाम क्या है। पॉलिसी का नाम है कॉमर्शियल ड्रोन पालिसी। पॉलिसी का नाम क्या है? कॉमर्शियल ड्रोन पालिसी। और यह पॉलिसी किसके द्वारा बनाया गया है, किस मंत्रालय द्वारा बनाया गया है? तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन द्वारा यह पॉलिसी बनाई गई है। याद रखिएगा मंत्रालय का नाम किस मंत्रालय द्वारा? मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन। और इसके मिनिस्टर कौन है सिविल एविएशन के? तो Suresh Prabhu. Suresh Prabhu ministry of civil aviation के मिनिस्टर हैं। ठीक, यह पॉलिसी कब लागू होने वाली है? तो 1 दिसंबर 2018 से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ड्रोन होते क्या है? जैसा कि हम लोग जानते हैं ड्रोन का यूज ज़्यादातर जितना हम लोग जानते हैं कि मिलिट्री यूज जानते हैं। ड्रोन के बारे में जितना पता था यही पता था कि बस मिलिट्री वाले ड्रोन का यूज़ करते हैं। बाद में धीरे-धीरे सामने आया कि नहीं, बिजनेस पर्पज के लिए भी हम लोग ड्रोन को यूज कर सकते हैं। तो ड्रोन एक नाम है और वाकई अगर हम लोग इसके नाम की बात करें तो क्या नाम है? अनमैन्ड एरियल व्हीकल। बिना पायलट के जो एयरक्राफ्ट होते हैं उन्हें क्या कहते हैं हम लोग? ड्रोन कहते हैं। मिलिट्री में आप लोगों ने सुना होगा कि जहाँ पे हम सैनिक नहीं भेज सकते, बहुत से ऐसे एरियाज होते हैं या बहुत बड़ी साइट है, हमें उसका विजिट करना है, तो उन सब चीज़ों के लिए ड्रोन का यूज़ हम लोग देखते थे, मूवीज़ में देखते थे। ठीक, और अमेरिका तो बहुत ज़्यादा ही ड्रोन का यूज़ करता है, ये सब चीज़ें हम लोग जानते थे। लेकिन अब भारत भी ड्रोन का यूज कर सकता है। ठीक, और भारत में किस सेक्टर में हम कर सकते हैं ड्रोन का यूज़, किस सेक्टर में नहीं कर सकते, वो भी जानते हैं। ठीक, तो बात करते हैं ड्रोन पालिसी। अब देखिए यहाँ पे आपको जो इमेज दिख रहा है, जैसे देखिए आदमी ड्रोन उड़ा रहा है। अमेजॉन जो है यह फॉरेन कंट्री में ड्रोन से अभी डिलीवर करता है, गुड्स को डिलीवर करता है अमेजॉन। ठीक है, ड्रोन के लिए इसने बनाया है और यह मतलब काफ़ी हद तक अच्छा है क्योंकि अच्छा भी है और बुरा भी है। अच्छा इसलिए कि आपका काम टाइम से हो जाएगा, आपका मैन पावर कम हो जाएगी, इसलिए बुरा है। जहाँ हम लोग आदमियों को रिक्रूट करते थे, लोगों को जॉब मिलती थी इससे कि हाँ आदमी रिक्रूट किए हैं, वो जाके होम डिलीवरी करेंगे, तो इससे क्या है, इससे बस आपको फीड करना इन्फॉर्मेशन और ये जाएगा, जो भी ऑर्डर किया रहेगा उसके यहाँ डिलीवर हो जाएगा। पिज्ज़ा डिलीवर की बात करें अगर हम लोग, तो डोमिनोज, जो कि हम जानते हैं ग्लोबल लेवल पे पिज्ज़ा डिलीवर होता है यहाँ से, डोमिनोज से, हर जगह है इसका ब्रांच। तो अगर हम लोग बात करें तो फॉरेन कंट्री में कुछ जगहों पे पिज्ज़ा डिलीवर होता है ड्रोन के माध्यम से, ठीक। अभी इंडिया में ऐसा कुछ नहीं है। तो हमें पढ़ना ये है कि क्या अभी जो नई ड्रोन पालिसी बनी है उससे क्या जो ई, ई कॉमर्स कंपनियां हैं ये पिज्ज़ा डिलीवर कर सकती हैं या क्या कर सकती हैं क्या नहीं, ठीक। देखते हैं यूजेस ऑफ ड्रोन। ड्रोन का क्या क्या यूज़ है। पहला यूज़ है मैपिंग। मान लीजिए आपको लाल किले का इमेज बनाना है या ताजमहल का इमेज बनाना है, तो जब आप ऊपर से ड्रोन भेजोगे और ड्रोन भेज के आप पूरे एरिया को अच्छे से विजिट कर लोगे तो आप एक इमेज अच्छे से मैपिंग कर सकते हो कि क्या चीज़ कहाँ पे है। दूसरी बात है फार्मर्स। फार्मर्स के लिए क्या है, फार्मर्स को जो कीटनाशक छिड़कने होते हैं, ठीक, यूरिया खाद वगैरह ये सब छिड़कना, तो ये सब भी काम ड्रोन कर सकता है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा कि जो हम लोग का ड्रोन पालिसी बना है उसमें फार्मर्स को अलाउ नहीं किया गया है कि आप ड्रोन के माध्यम से कीटनाशक का छिड़काव करो। बाकी शादियों में इसका यूज़ हम लोग चाहे नेशनल लेवल पे बात करें या इंटरनेशनल लेवल पे, शादियों में ड्रोन कैमरा का यूज़ बहुत ही अच्छे से हो रहा है, मतलब सब लोग को बहुत अच्छी फ़ोटोज़ भी आती हैं, ठीक है, फ़ोटोज़ हो गया, वीडियोज़ हो गया, इन सब चीज़ों में अभी भी इंडिया में ड्रोन यूज हो रहा है, ठीक। किसी लॉन्ग साइट का सर्वे करना हो या जो हमारी ई कॉमर्स कंपनियां लाइक अमेजॉन, अलीबाबा, फ्लिपकार्ट, ये ड्रोन का यूज़ करती हैं, बट नॉट इन इंडिया. याद रखिएगा इंडिया में नहीं हो रहा, फॉरेन कंट्रीज में हो रहा है। और इस बार की ड्रोन पालिसी में अभी ऐसा कुछ नहीं कहा गया कि ये ड्रोन के माध्यम से यूज़ कर सकती हैं। देखिए इसमें कुछ चेंजेस होंगे आगे चल के, तो अब बता नहीं सकते, ठीक। आइए बात करते हैं हमारे इस ड्रोन पालिसी का नाम क्या है। इस ड्रोन पालिसी का नाम है ड्रोन पालिसी 1.0, ठीक। पर्टिकुलर नेम क्या है इसका, ड्रोन पालिसी 1.0, याद रखिएगा। हमारे सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं सुरेश प्रभु, उन्होंने बताया कि इंडिया की अगर हम लोग पर्टिकुलर इंडिया की बात कर रहे हैं तो इंडिया में जो ड्रोन मार्केट है वह लगभग एक ट्रिलियन डॉलर का है। कितना है? एक ट्रिलियन डॉलर का मार्केट है, तो काफ़ी अच्छी बात है। एक ट्रिलियन डॉलर का मार्केट है तो काफ़ी फ़ायदा होने वाला है हमारे अर्थव्यवस्था को, ठीक। तो बात आती है कि क्या हर कोई ड्रोन उड़ा सकता है? जैसे आप चाहे तो नॉर्मली जाके ड्रोन परचेज करके ड्रोन उड़ा सकते हो, किस पर्पस से या किस हाइट पे उड़ा सकते हैं। तो इसके लिए देखिए रूल्स एंड रेगुलेशंस बने हैं। क्या रूल्स हैं? रूल्स ये हैं कि जैसे हम लोग गाड़ी परचेज करते हैं तो उसको चलाने के लिए हमें क्या कर, एक गाड़ी का नंबर मिलता है, फिर डीएल बनवाना पड़ता है। तो उसी तरह ड्रोन को भी उड़ाने के लिए क्या होगा, एक पूरा सिस्टम जनरेट किया गया है। क्योंकि ड्रोन क्या, इससे बहुत से काम हो सकते हैं, ठीक। तो इसका यूज़ और मिसयूज़ दोनों है, इसलिए एक पूरी तरीके से अच्छी सी पॉलिसी बनाई गई है और धीरे-धीरे इसमें अमेंडमेंट करके और भी ज़्यादा इसमें लोगों को छूट दी जाएगी कि हाँ आप कितने दूर कितने एरिया तक यूज़ कर सकते हो। तो क्या है, लाइसेंस परमिशन सिस्टम है ड्रोन को उड़ाने के लिए, जिसके पास लाइसेंस होगा वही ड्रोन को उड़ा सकता है, नॉर्मल लोग ड्रोन नहीं उड़ा सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे हम लोग कार परचेज करते हैं तो पहली बात तो कार का एक नंबर होता है, उसी तरह ड्रोन भी जब बनेगा, जब इंडिया में ड्रोन बन रहा है तो उसका भी एक नंबर होगा, जैसे गाड़ी का नंबर होता है उसी तरह ड्रोन का भी एक नंबर होगा। और गाड़ी को ड्राइव करने के लिए हमें ड्राइविंग लाइसेंस की ज़रूरत पड़ती है और ड्रोन को चलाने के लिए हमें क्या होगा, यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर जनरेट किया जाएगा, या फिर इसका जो लाइसेंस रहेगा उसका नाम क्या है, अनमैन्ड एयरक्राफ्ट ऑपरेटर परमिट, ठीक। रही बात जैसे छोटे ड्रोन्स भी आते हैं, बड़े ड्रोन, तो हमारी जो कमर्शियल ड्रोन पालिसी है इसमें कितने ग्राम से ड्रोन को कवर किया गया, तो 250 ग्राम के जो ड्रोन होंगे, 250 ग्राम या उससे ऊपर के, इसके नीचे के जो होंगे उन्हें खिलौना मान लिया जाता है, उसका यूज़ कोई भी कर सकता है, ठीक। जबकि 250 ग्राम के अगर हम लोग ड्रोन की बात करें या उससे ऊपर की, तो वो लोग किसमें आ जाएंगे, वो आ जाएंगे कमर्शियल ड्रोन पालिसी के अंतर्गत, ठीक। इनको उड़ाने के लिए हमें क्या मिलेगा, यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर। संचालन इसका किस माध्यम से होगा, क्योंकि ड्रोन है तो इसका संचालन होगा हमारे लिए एक ऐप लॉन्च करेगी इंडियन गवर्नमेंट, एक ऐप लॉन्च करेगी, उसमें क्या होगा, वो नंबर फीड होगा, ड्रोन का जो नंबर रहेगा, जैसे कार का जो नंबर होता है वो फीड होगा उसमें, कौन परचेज कर रहा है इसको किस पर्पस से, ठीक। तो एक आइडेंटिफिकेशन नंबर होगा और उसके लिए परमिट भी प्रोवाइड किया जाएगा। अब देखते हैं कि ड्रोन का यूज़ इंडिया में किस हद तक बताया गया। तो जैसे डिजास्टर रिलीफ, जैसे उत्तराखंड में लास्ट ईयर आप लोगों ने देखा था, उत्तराखंड में बादल फट गया था, अभी केरल में बाढ़ आया था, तो इन सब जगहों पे बहुत से जगह ऐसे होते हैं जहाँ आदमी खुद नहीं जा सकता, ठीक। तो वहाँ ड्रोन के माध्यम से निरीक्षण करना, वहाँ के लोगों को सुविधाएं प्रोवाइड करना, ये सब किससे क-, किया जा सकता है, ड्रोन से। हमारी ड्रोन पालिसी में ये बात बताया गया है कि हम लोग इस सेक्टर में ड्रोन का यूज़ कर सकते हैं, हेल्थ के सेक्टर में कर सकते हैं, एग्रीकल्चर के भी सेक्टर में भी कर सकते हैं, लेकिन कहाँ, एक्सेप्ट फर्टिलाइजर स्प्रे। अभी हम लोग फर्टिलाइजर का स्प्रे नहीं कर सकते ड्रोन के माध्यम से, ना ही फूड की डिलीवरी कर सकते हैं ड्रोन के माध्यम से, और ना ही एक्सप्लोजिव, इन चीज़ों की डिलीवरी ड्रोन के माध्यम से अभी भी बैन है, ठीक। Where to fly, where to fly, drone अगर हम लोग परचेज कर लिए हैं तो हम कहाँ उड़ा सकते हैं, इसके लिए जोन निर्धारित कर दिए गए हैं, ठीक। रेड एरिया, येलो एरिया और ग्रीन एरिया। रेड एरिया जो होगा यह पूरी तरह से प्रोहिबिटेड होगा, यहाँ पे ड्रोन नहीं उड़ाया जा सकता। जैसे देख लेते हैं, एयरपोर्ट्स हो गए, इंटरनेशनल बॉर्डर्स हो गए, मिलिट्री इंस्टॉलेशन हो गए और विजय चौक। विजय चौक दिल्ली में है, यहाँ पे क्या है, राष्ट्रपति भवन, संसद, ये सब चीज़ें हैं, तो इस वजह से यहाँ पे ड्रोन बैन है, ठीक। एयरपोर्ट्स की अगर हम लोग बात करें तो मुंबई, दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता, बंगलुरु जो बड़े एयरपोर्ट्स हैं उनके पाँच किलोमीटर के एरिया में ड्रोन फ्लाई नहीं किया जा सकता। जबकि अगर हम लोग छोटे एयरपोर्ट्स की बात करें तो उनके लिए जो एरिया निर्धारित किया गया है वो है तीन किलोमीटर, ठीक। इंटरनेशनल बॉर्डर्स जैसे एलओसी लाइन ऑफ कंट्रोल, ठीक, LAC line of actual control, ये सब जो हमारे इंटरनेशनल बॉर्डर्स हैं वहाँ पे ड्रोन नहीं उड़ाया जा सकता क्योंकि उससे प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक। बाकी मिलिट्री इंस्टॉलेशन यहाँ पे ड्रोन नहीं उड़ाया जा सकता, विजय चौक तो आप लोग, और इसी तरह स्टेट की भी बात कर ले, जैसे यहाँ पे दिल्ली के विजय चौक को तो मेंशन कर दिया है, अब जैसे लखनऊ में जो विधानसभा है इन सब जगहों पर अभी ड्रोन प्रोहिबिटेड है, ठीक। और जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं वहाँ पे भी ड्रोन नहीं अलाउ है, याद रखिएगा। Wild life sanctuary, airport, international border, military installation और विजय चौक, ठीक। और स्टेट की भी जो अपनी पॉलिसी हो, तो जो इको सेंसिटिव जोन्स हैं वहाँ पे भी ड्रोन नहीं उड़ाया जा सकता। उसके बाद अगर हम लोग बात करें येलो एरिया की, तो येलो एरिया में देखिए ड्रोन उड़ाया जा सकता है। इसमें जो भी ड्रोन परचेज करेगा उसे एक एप्लीकेशन प्रोवाइड किया जाएगा और उन्हें बताया जाएगा कि आप किस हाइट तक ड्रोन उड़ा सकते हो। वैसे जो हाइट है ड्रोन उड़ाने की वह 400 फीट अभी रखी गई है। क्या हाइट रखी गई है? 400 फीट। ग्रीन एरिया की बात करें तो यहाँ ड्रोन उड़ाने के लिए कोई परमिशन नहीं, क्योंकि जब आपने रेड एरिया निर्धारित कर दिया तो जो भी एरियाज हैं वहाँ पे पूरी तरह प्रतिबंधित है। उसके बाद येलो एरिया में आपको परमिशन मिल जाएगी कि हाँ कौन सा ड्रोन अभी गया है, ठीक, कितनी ऊंचाई तक उड़ा सकते हैं। रात के टाइम आप ड्रोन को बिल्कुल नहीं उड़ा सकते, रात के टाइम ड्रो, ड्रोन को नहीं उड़ा सकते। अगर एक क्वेश्चन बन सकता है कि डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म किससे संबंधित है, तो यह ड्रोन को उड़ाने के लिए एक प्लेटफॉर्म है, ठीक, या उसी से संबंधित है। तो अब आई थिंक आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ड्रोन को किस कितना छूट दिया गया और अभी क्या-क्या चीज़ें होनी है। और फिलहाल जब ये अभी जब दिसंबर में ये लागू हो जाएगा तो इसमें ऑब्वियस सी बात है अमेंडमेंट्स होंगे, क्योंकि बहुत से अभी ऐसे एरिया हैं जहाँ पे जोन को क्या किया ड्रोन को पूरा प्रोविडेड है, तो उसके लिए भी रूल्स बनेंगे। बाकी फूड की डिलीवर नहीं, अभी फूड डिलीवर नहीं हो सकता, तो इन सब चीज़ों में देखा जाएगा कि क्या होता है, ठीक। तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आता तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। मेरे हिसाब से आपको इतने में समझ में आ गया होगा। बाकी अब जब पॉलिसी लागू हो जाएगी तो उसके बाद हम लोग देखते हैं कि क्या अमेंडमेंट होते हैं। और एक चीज़ इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, ऐप का नाम पक्का आ जाएगा दिसंबर के पहले, क्योंकि दिसंबर से अगर ये लागू हो रहा है तो उसके पहले कौन सी कंपनी बनाएगी या जो एप्लीकेशन होगा, जो इंडियन गवर्नमेंट लॉन्च करेगी एप्लीकेशन, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी, ठीक। तो उसको हम लोग अपने करंट अफेयर वाले वीडियो में सब डिस्कस करते चलेंगे, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। Thank you friends, thank you so much.